Bihar state power holding company limited. आप देख रहे हैं जो छात्र खास करके इलेक्ट्रीशियन से आईटीआई पास हैं, हालांकि इसमें वैसे भी पोस्ट हैं स्पेशल जो डिप्लोमा और बीटेक वाले के लिए भी, और नॉन टेक कैटेगरी के भी कुछ पोस्ट हैं जो कॉमर्स बैकग्राउंड से आते हैं। लेकिन हम चर्चा स्पेशली करने वाले हैं आईटीआई से जो इलेक्ट्रीशियन इलेक्ट्रीशियन से जो आईटीआई स्टूडेंट किए हैं उनके रिगार्डिंग। अभी आप देख रहे हैं कि एलपी का फॉर्म निकला, निश्चित रूप से आप भरे होंगे। technician का फॉर्म निकला, फॉर्म भराया जा रहा है अभी उसमें। और अभी आप देख रहे हैं कि alp/technician या रेलवे की कितनी संख्या में वैकेंसी आ रही है। अगर इलेक्ट्रीशियन का ओवरऑल वैकेंसी जोड़ लें तो देखिए कितनी वैकेंसी आपके लिए मिल पाती है। वो भी अलग अलग रेलवे रेलवे भर्ती बोर्ड में अलग अलग कैटेगरी वाइज आप करेंगे तो कितनी वैकेंसी आपके लिए रह जाएगी। तो ऐसी स्थिति में एक बेहतर अपॉर्चुनिटी अगर आप बिहार से रिलेटेड हैं, बिहार राज्य के निवासी हैं, हालांकि अदर स्टेट वाले भी इसके फॉर्म को डालते हैं, वही जेंडर यूआर कैटेगरी में जितनी वैकेंसियां हैं उस पर अदर स्टेट वाले बच्चे फाइट करेंगे, तब भी बेहतर अपॉर्चुनिटी है। तो इसमें कुछ बातों को समझना होगा। हालांकि कई सारे इससे रिलेटेड वीडियो बने हैं, आपने इसके SYLLABUS को देखा और फिर इसके SYLLABUS की तुलना आप रेलवे के SYLLABUS से भी किए। इसके अलावा एग्ज़ाम कब तक हो सकती है ये भी आपके जहन में है कि Bihar state power holding company limited की जब भी वैकेंसी इससे पहले आई है, अठारह के बाद ये वैकेंसी अभी आपको देखने को मिल रही है, ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाता है, यानी कि जून में ज़्यादा संभावना है आपका, चूँकि जून फर्स्ट वीक तक तो इलेक्शन ही अब चलेगा, तो जून अथवा जुलाई ज़्यादा संभावना है कि जून में इसका एग्ज़ाम आपका हो जाएगा। और अभी देखिए तो अप्रैल मई जून लगभग दो से ढाई महीने का समय आपके पास बच रहा है। इस बीच में अगर चाहें तो आप बेहतर तैयारी करके या अधिक से अधिक मेहनत करके एक सीट इसमें आप अपना पक्का कर सकते हैं। और बिहार वाले बच्चों के लिए तो और बेहतर अपॉर्चुनिटी, और महिलाओं के लिए तो और बेहतर अपॉर्चुनिटी इसलिए भी है कि 35% रिजर्वेशन बिहार में स्पेशल महिलाओं को दिया गया है और ये बिहार की वैकेंसी है तो यहाँ पर भी 35% आरक्षण महिलाओं को है। तो आप समझ रहे हैं कि आईटीआई इलेक्ट्रीशियन से कितनी महिलाएं की होगी। हालांकि पहले तो और भी कम कम थे, लेकिन इस बीच में संख्या बढ़ी है। फिर भी अगर देखा जाए तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी उनके लिए साबित होने वाला है। तो इसमें पहले थोड़ा सा आ, हल्का सा हम SYLLABUS पे चर्चा करेंगे, बाद में दूसरी बातों पर आएंगे। देखिए ये SYLLABUS आप देख लीजिए, टेक्निकल पेपर का SYLLABUS है, यानी कि इलेक्ट्रीशियन का SYLLABUS है। ये टोटल SYLLABUS, ये कुल 18 टॉपिक इसमें आपके दिए हुए हैं। और हमेशा हम एक बात की चर्चा आपसे करते रहते हैं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस इसके उपलब्ध हैं, आप वहां कर जा कर के देखिए कि alp/technician के बनिस्बत।
इसके ट्रेड का लेवल कितना ज़्यादा है, एएलपी के बनस्पत इसके ट्रेड technician के बनस्पत कितना ज़्यादा इसका ट्रेड का लेवल है। इसलिए करके आप चाहेंगे उसके लिए हम पढ़ लिए तो यहाँ काम चल जाएगा, मेरे ख्याल से दिक्कत होगी। ये पढ़ लीजिएगा तो वहाँ काम चल सकता है, लेकिन फिर भी कुछ टॉपिक उसके लिए आपको बच जाएंगे, यानी सिक्सटी परसेंट ये टॉपिक आपका आ, मेल खाएगा, आपका alp/technician से फोर्टी परसेंट नयापन लिए हुए रहेगा, जो कि अलग से पढ़ना पड़ सकता है आपको। इसके अलावा आप देखेंगे इसमें अन्य में तो बेसिक ऑफ कंप्यूटर नॉलेज, आप जान रहे हैं कि सौ क्वेश्चन में पचास क्वेश्चन सिर्फ ट्रेड से पूछे जाएंगे और पंद्रह क्वेश्चन आपके रहेंगे कंप्यूटर से, यानी कि पैंसठ क्वेश्चन सौ में यही दो सेक्शन से आपका रहेगा, यानी कि ट्रेड और कंप्यूटर सेक्शन से। बाकी जा कर के जनरल SYLLABUS पैंतीस क्वेश्चन में आपका जनरल SYLLABUS रहेगा कि जो शुरू से आप लगातार पढ़ते आए हैं उस पर कम भी मेहनत करेंगे आपका काम चलेगा, क्योंकि अलग अलग एग्जाम के लिए लगातार उस पर अपना मेहनत आप कर ही रहे हैं, उसी से ये काम चल जाएगा। लेकिन स्पेशल इस दो पेपर पर आपको मेहनत करना ही होगा और ये दो पेपर आप बेहतर कर लेते हैं तो अधिक से अधिक संभावनाएं रहेगी कि आपकी सीट सुनिश्चित हो सकती है। तो जहाँ तक platform का सवाल है, अपना एक ऐप है platform by navin kumar singh। अभी बहुत सारे छात्र लगातार हमको कॉल करते थे कि सिर्फ सर हम ट्रेड और कंप्यूटर ही पढ़ना चाहते हैं, उसके लिए पैकेज अलग कर दिया जाए। तो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में, ऑफलाइन मोड में तो आज से अपना होली के लिए बंद हो रहा है, पहले तो होली की शुभकामनाएं आप सभी को, और फिर एक तारीख से यानी एक अप्रैल से बैच प्रारंभ होगा। अट्ठाईस अप अट्ठाईस मार्च से ही हालांकि बिहार स्टेट पावर होल्डिंग का ऑफलाइन बैचेज स्टार्ट हो जाएगी और ऑनलाइन भी। तो जो स्टूडेंट ऑनलाइन क्लास करना चाहते हैं तो सबसे पहले प्ले स्टोर में जाके platform by navin kumar singh app download करना होगा और वहां से जैसे मन होगा उस कोर्स को आप बाय कर सकते हैं। जैसे कि आप देखिए, ये अगर ये एक है बिजली बैच, मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में आपका Bihar state power holding company electrician का, जो कि ग्यारह मार्च से ये बैच स्टार्ट हो गया है, दस से ग्यारह और चार से छः, ये स्पेशल ट्रेड का बैच है। सिर्फ अगर आप ट्रेड पढ़ेंगे तीन सौ निन्यानवे रुपये आपको पे करना होगा। सिर्फ नॉन टेक पढ़ेंगे तो उसके लिए भी ऑप्शन है, यहाँ पर चार सौ निन्यानवे रुपये में पूरा नॉन टेक आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा सिर्फ आप कंप्यूटर पढ़ना चाहते हैं तो एक सौ निन्यानवे रुपये में सिर्फ कंप्यूटर पढ़, पढ़ सकते हैं। और कंप्यूटर और ट्रेड यानी कि पंद्रह मार्क्स का कंप्यूटर और ट्रेड पचास मार्क्स का, दोनों मिला के वैसे तो इक्कीस सौ रुपया इसका ऑफलाइन में फ़ी है, लेकिन ऑनलाइन में मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में ये दोनों सेक्शन आपका हो जाएगा, कंप्यूटर प्लस ट्रेड। इस बैच का नाम है बुद्ध बैच। आप जाकर के ऐप खोलेंगे platform by navin kumar singh, वहाँ रेल वहाँ पर स्पेशल बिहार सेक्शन में जाएंगे, ये सारे बैचेज आपको दिख जाएंगे। वहाँ पर चार सौ निन्यानवे में आपका ट्रेड प्लस कंप्यूटर दोनों हो जाएगा। इसके अलावा देख रहे हैं अगर पूरा कोर्स करना चाहते हैं तो उसके लिए फ़ी आपका नौ सौ निन्यानवे रुपया लगेगा पूरे कोर्स के लिए। और अभी एक होली में स्पेशल हम ऑफर भी दिए हैं, होली थर्टी करके कूपन कोड लगाएंगे तो चार सौ निन्यानवे से ऊपर के जितने बैच हमारे हैं उसमें थर्टी परसेंट लेस हो जाएगा। यानी कि आप समझ सकते हैं कि लगभग सात सौ रुपये में पूरा कोर्स ट्रेड कंप्यूटर सहित पूरा कोर्स आपको अभी इस ऑफर में मिल जाना है। और इसके लिए रिगार्डिंग एक बात और मुख्य बात बता देना चाहते हैं कि अपना इससे रिलेटेड बुक भी आ गया है रुक्मिणी पब्लिकेशन से, platform का technician ग्रेड थ्री, इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और टेस्ट सीरीज विथ डिस्कशन सारा कुछ शामिल है इस बुक में। ये आपको बुक मार्केट में या इसको आप अमेजन फ्लिपकार्ट जहां से मंगाना चाहें आपको मिल जाएगी। इसके अलावा जो सिर्फ ट्रेड करना चाहते हैं तो दस हज़ार प्लस क्वेश्चन का collection Bihar state power holding company के लिए सिर्फ ट्रेड का आपको मिल जाएगा। आईटीआई आईटीआई ट्रेड थ्योरी, जिस तरह का question Bihar state power holding में पूछा जाता है। तो बुक भी आपका उपलब्ध हो गया, कोर्सेस भी उपलब्ध हो गया, ऑफर भी होली का हम बता दिए, तो आपको देख लेना है। और अगर सिर्फ टेस्ट भी अगर आप देना चाहें तो हमारा एक ऐप है platform online test, play store से उसको डाउनलोड कर लेंगे। बैच के लिए अलग ऐप है platform by navin kumar singh, और टेस्ट के लिए platform ऑनलाइन टेस्ट, वहां जा करके आप स्पेशल टेस्ट भी दे सकते हैं Bihar state power holding company limited का। तो इस वीडियो में इतना ही रखेंगे। खूब अच्छे से आप पढ़ाई कीजिए, खूब मन से पढ़ाई कीजिए, खूब मेहनत कीजिए। अगर आप सही तरीके से मेहनत करेंगे तो एक सीट आपका सुनिश्चित होना संभव हो जाएगा। धन्यवाद।